आयादत तो थी थी लेकिन जिस दिन के तुम तुम्हारे उपर यह हद्सा हुआ है उद्रोज से कभी एक टैम कभी डो टाइम खाना आ रहा था बक्राइट के देन कुछ बक्रे बेंटी है तो चैनल ये आप लोगों की तरफ से था ये किसी और की मैंने बता भाई मुझे नहीं मालूम बस बने हम उठते थे तो सिर्ट ये बोला जाता था श्यार में मालिक भाई की नाम पर रख लो नाम निखाते थे ना कुछ करते थे वाईसे उन तमाम दो जिनों ने मेरे वास्ते ही अमज किया मैं उनके बहुत बहुत शुक्र गजार हूँ और उन मामालूम लोगों का दिनों ने और उन लोगों का चुराज तीन दड़े पिए द्वाएं किये यह इसान यह द्वाएं यह द्वाएं की बदवलत मायाद के बीच में होगा यह इसान आपका मेरे उपर जिन्दगी भर रहेगा मेरे एक एक रुवे पर आप लोगों का इसान रहेगा संतावी तारी की राज का वाकिया है आईशा नगर रूर मार्ट यह सब अलाकों से मुलाकात के सिजले जानुदा मैं मुलाकात करकर वापस हो रहा था तक्रीबन राज के एक बज़ा था शाह वीटिंग मडेरियल्स के मालिक मैं नूरबार से निकल कर जब आगरे और पर पहुचा तो शाह वीटिंग मडेरियल्स के मालिक रह्मान श्रावा महजूद से अपनी दुदान पर और उन्होंने मुझे हाथ दिया कि बैटर चाय पिलो उनकी जावत पर मरूप गया और कुछी नमाल बुदर होंगा मेरे बैटने के 5-7 मिंच यह पहुत ज्यादा दर बखनेंगे तो 10 मिंच के अंदर एक मोटर साइकल आती है उसे दो लोग उस पर सवार होते हैं गाली चालू थी रूकी नहीं थी और मैं समझता हूं कि बहुत ज्यादा पाज यह साथ पीड ता बासना होना और आते ही साथ उसले अंदार हुन भाइनी मेरे उपर करना शिवर करती मेरे आस-पास के लोग कुछ समझ पाते हैं जबत तर एक गोली मैं खुट भी कुछ समझ पाता के यह माजरा क्या है तो एक गोली मेरे सीने में लगती है तब मुझे एसास होता कि अगोली कर रही है मैं उट कर उसके दरब लगतने लगता तो एक गोली मेरे पाँ में लगती है तो पहले से ओचीं भी बस एकड़ किर्णी के करिब आगे रुपती है पर्ले ही उसका मेरे पास में अगिवने के पास मैं जमीन पर गिल्ग हो गिया धर्मने के पास में उससे और ज़्याद़ चरीब हो गिया जो फाइलिक कर रहा ता मेरे उपर जब उसने उसकी नजर से नजर मेरी थी, उसने जब एक गोली आखिरी मेरे सर के उपर आदा, तो मुझे आज तक यकीन नहीं हो रहा। मैं रातों में सोचता हूँ, होस्पिटर में तो सिर्फ सोची रहा था, क्यार अल्ला, यह हाथ मेरा कैजे उठा, आज तक मैं इस चीज क्यों ने का है रहान हूँ, क्या यह हाथ मेरा यह ऐसे कैजे उठा, दो डाई भीड के बास्यें और उसमें ने वागरी गोली मारी, तो यह हाथ मेरा उठा, और जो मेरे सर पर दोली लगने वाली थी, वो मेरे हाथ से लगकर बुदर के लिए, वहाँ से, मैं तू इदर के उपर, द्वार्दामनी हॉस्पिटर गया, मैंने वहाँ के जो मंदर देखा था, कि 5-50 लोग, इदर उदर, 10-20 का गुरूप इदर, 10-20 का गुरूप पेटल संपर, 10-20 का गुरूप की होटल पर, इनका ये प्रोग्राम था, कि इसको बोली मारेंगे, इसके साथ के जो लोग है, वो भागेंगे, तो बाटी लोग हम तलवारों से और बाटी हत्यारों से इसके उपर हंटा करेंगे, लेकिन जिसको बोलते नांदार अखे उसे कौन चखेंगे, जिए मारना वाले से बचान तूमिलर के उपर पहले के पाट मैंने सबसे पहले कलमा पड़ा थी तान की दोली तो मेरी तान लेटक चुकी थी लेकिन ये तील के पास की दोली थी जिसका मुझे एसाथ हो जेगा कि दुनियानी एकवार के चाहिए तुम माली तेरा बुलाना आ गया है ताजन वर्वब लिजाज की मैंने अल्ला रखुन लिजद के प्रवात्मान के प्रवत्तर उठाया और अल्ला के जिर्वेग दूआ गिया कि अल्ला आप की मर्दी है तो मैं भी राजी आपके पास आजाए के दिए बस मुझे बरनसीब के कमान तुनाओं को माफ कर और वहां से लेकर उस्पिटल कर मैं जब भी पहली मर्टबा हच्च के लिए गया था तो काना एक आभाँ के उपटे मुझे नज़व पढ़ी थी तो मैंने सबसे पहली दूव यही मानगा था कि अल्ण मौत इजद वाणी लेना और मेरी कव मिल्लत के लिए शहीर होने वाणी मौत देना मैंने इमान पर खाट्वा करना मेरा मेरे रम ने वो तुना मैंने जो करनागते राक्ते बोर पहुता गया मैं ये बता रही सक्षा नहीं हाँ किसी को को यह सक्ष होंगा पज्रुबेकार जिसको बोली लगी होंगी लेकिन उसका जो दर्द था एक दर्ण सलाई होती है ना जाल कर दी जाती है इसे जाल ऐसा नगराता कुसी ने जिए इनके पास विसाथ हिया है इतनी जलन और इतनी तख्लीव थी लेकिन मैंने जैसे ही ये दूआ मांगी कि अल्ला आप जिसमें राजी मैं उसमें राजी यकीन मानो वो दर्द ऐसा हुआ है जैसे कहां गया पता ही नहीं चैना और फिर मेरे मैंने देखा कि मेरे अपने लोग बड़े ढगरा है इंशन में मेरे बच्छे मेरे भाई मेरे पतीजे मेरे भांगे मेरे शहर के लोग तो अल्ला ने मिले हिम्मत थी और मैंने इंसे यह कहां करना पहुत बड़ा आज आप पिकर मत करो यह सिर्फ उस वस्ते यह हिम्मत देने का इतनी तकलीव में हिम्मत देने का मकसद फिर यह था कि जो लोगों ने यह हरकत की है कई मेरे शहर के नौजवान उससे मरा आकर कुछ गलत कदन न उठा ले तो मैंने बगाईर उनको यह जाहिर दिया कि अलंद इल्ला में बहुत अच्छा हुआ वहां से मुझे सिटी स्कीन के लिए लेके गया फिर अचानक क्या डिसीजन हुआ पैस्ना हुआ गोली मेरी कहा थी क्या थी वो तो मुझे नहीं बताया जा रहा था नासिक लेके चलेके मुझे नासिक अंजर दूसरे दिन देरा ऑपरेशन शुरू था अबी गोल्या निकली भी नहीं थी मेरे सीने से मेरे किस्म से गोल्या निकली भी नहीं थी और शहेर का एक जिम्मेदार आफिसर अनिकेस भारती साथ उन्होंने पुरे केस को हल करके बता दिया अब जवावां के सामने केस क्या था बैठे दो आरोपी को पकड़े जिसमें से इस बोगत आरोपी था और एक औरिजिनल आरोपी था और इही दो आरोपी के उपर लाकर मामला खत्म कर दिया कि बस यह जो आरोपी है यही जमीन के जमीन का कारोबार था यही सब कुछ था तो उस सोच को मेरे जहन में एक चीज आई कि जब अपने इसकों में पैदा था तो अलिके साथ्टी साथ मेरे पास आए उससे मुसाफ़ा किये और मुटे बोलने लगे के इमत रगो कोई बात नहीं लेकिन उनका यह बयान चुनकर अफसोच हुआ के कातीं से मुहपथ भी मक्तूल से हम्लर्डी गी मुहपथ का रगा किस्टे बहुत है उनका यह रवया मुझे पसंद नहीं आया Department ने जो अथा कि उनका यह पूरा प्लान जा के लिए दो लोगों के उपर केस खत्म किया जाए पाट ने हमारे एले साहब मुक्ति वंबा इसमाई साहब ने आवाद गुलन की और पुलिस के प्रेशर बना के कारवाइस के से ही सिंथ होना चाहिए हमारे लीडर असदुप्धी हवेची साहब और सहर के तमाम जिन्मेदावाण हिजाद बेश साहब यूसुप इल्याज साहब और समाम सहर के बहुत सारे जिन्मेदावाण में जब ये चीज पुलिस के सामने रखी तो पुलिस की कारवाई सही सिंथ आना चुदू मुक्तिजाद ने एवाण के अंदर आवाज उठाई अच्छी बात है मुक्तिजाद आपको पहुत पहुत शुकु ज़ार मैं भी कि आपने एवाण में आवाज उठाई लेकिन यह आवाज सिर्फ आपके इसरे नहीं डाना था कि यह गोली अप्दुर मालिक के चलिए मुक्तिजाद मैं कोई तन्कीज नहीं कर रहा हूँ आप मेरे एमेले हो मेरी पार्टी के एमेले हो सिर्फ इतना ही गोलना चाहूंगा के साथ जो किया तुमने बहुत अच्छा किया लेकिन अपना उम्मीद करता हूँ कि शहर के किसी भी एक आम आपनी के उपर यगर तुछ ज़़ा भी करा जाएगी तो आप किसी तरीके से आवाज बिताएगी करें ज़ार्टी साथ ने पुरे जाज को रुपी बदं दिया अब असल यह कि व्हायदाद के खड़ा नहीं था ये जग्रा जो सहलानी चौफ के अंदर मैंने ये पात कही थी कि शहर के अंदर हिम्डी का नशा बहुत जादा होगा है हमारी नस्यों को तबा किया जा रहा है जिस तरीके से बंबे में मुम्रा में भूंडी में आप ये दिमाली शहर करेंगा रहे है तो मैंने उसका कहाता है पुलिस है जाए आप जोहन को कि आप लोग इस चीज़ पर ध्यांदे हम कारवाई करेंगे हम आप लोगों के नाम भी कंप्रेंट करेंगे और मैंने जबे पुझे अलपाज में ये साथ साथ अलपाज में कहा तक एक खियासी घराना है जो ये नशे का संदा शहर के अंदर बहुत बड़े पैमाने पर करवा रहा है और शहर को नशे का आदी बनव कि ये पाट चहीं न चहीं उन हराम खोरों को जागर लगी जो ये बात कहते हैं कि हला जगा नेपाल में क्या बुलते कसीनों पसीनों ये वो इत्ता शरीप अंदर युदे अप्टी काबस आए जिन्ती पाइदाई जिन्ती बुन्याद अराम खोड़ी से हुई है वो ऐसी बात करें इसी साय के बयान से मैं उसी बात को समझ गया के दुस्तिलों के इंदर हिक्मत जिनी कहा से आदें जहीं को जग्रात उनी सो द्यांको चोड़ेंगों के चापाता ना इनके अंदर ये बुस्तिलों के अंदर अगे गोड़ी अक्तुल मालिक को लगी चालीच चालीच पोलिस आसिप शेक्राजिक के घर को गाइखे वाँ ये पलीच वाँ डाक्टर खाजीच ने अत्ता घुम रहा अक्तुल माजीच परेशान हाल घुम रहा उनको कोई खिंगर नहीं मैं मरा परा हूँ मुझे नाजीच ने जाया जा रहा है डाक्टर खाजीच को वाला क्या कम से कब उसके बंदवस दो यह हमें बंदवस नहीं दिये इन्होंने कहां बंदवस दिये वह अफिट शेख रशीद के घर पर वह धलीन के घर पर वह अकीर के घर पर तो मुझे बताईए कि यह माजरा क्या है और चारवाई के नाम पर दो-चार दिन तुमने शहर में बहुत तंडे बरसा है जरी ववाम को सख्वीत थी पांदुखान वालों को मारा जारा ओटल वालों को मारा जारा शहर बन जगाया जारा और आरोपी मजे से घूम रहे अरे तुमने तो इतने खबरी पैड़ाने की तो जरुवती नहीं थी एक ही खबरी मिल गवाम में जो जरुआ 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 इसका मतलब सब्सक्राइब करने वाले भी तुझे मालूम है। इसका मतलब सब्सक्राइब करने वालूम है। करने वालूम है। तेरे जैसे 20-25 पचीज लेके भी कुझा आज आज बोड़ ना मैं अभी जिर्फ पयाद मीटीकरी तुमाटीकरी है पयाद मीटीकरी उचीन नगोजी की के लो इंशाला अज देमा समझना कि मैं जार के बबब के बैठ जाओंगा मेरे शहर को तुम नफ्टान पहुचाओंगे, मेरी नफ्टों को तुम नफ्टान पहुचाओंगे, मेरी कौं को तुम नफ्टान पहुचाओंगे याद रखना, अब दुल मालिक को जो नवी सिंदगी मिली है, आज इस स्टेट पे मेरे वालिक भी मौजूद है आज इस चेज़ पे मेरे भाई भी मौझूल है आज इस चेज़ पे मेरे बच्चे भी मौझूल है आज इस चेज़ पे और इस समाच पूरे मेरे खांदान के लोग भी मौझूल है वह उनके सामने ये बात कर रहा हूँ कि अब मुझे जो जिन्दगी दिये यह आप लोगों कि दुवाँ की मदाला दे और इंशा लो नदीम मैं आज से अब्दुल मालिक अपनी सिंदगी को माले गाउड शहर के विए माले गाउड के वाउड लिए मैं वाउड कर दो आपको मैं वाउड कर दो आपको मैं वाउड के खिलाप आज मैं कोई ख्याकी तक ही कर रहा हूँ मुझे फिर्फ और मुझे शहर का मुश्पचिन बचाना है कौन लाडाई है हम लाडाई हम लाडाई हम हम लाडाई नशे के खिलाप लाडेंगे कुंडा करदी के खिलाप लेंगे पंदू के खिलाप लेंगे सीरे अधिरे अरे डोली चलाओ कितनी चलाएंगे कितने मालिक मारेंगे कितने मालिक मारेंगे और घर से मालिक लिएगा इसका मालिक तुम्हारी सादागीरी, तुम्हारा नशा तो परदाश्ट नहीं करेंगी। मेरे शहर के सर्परस्तों पर भी तुदारीश है कि अपने बच्चों पर ख्यान लोगे। आज तौर से इस्कूल पढ़ वहे हैं। हर इस्कूल के आज पाद इंडी मॉडर भी तरा है। कि मेरा बच्चे अभी तो 14 साल का है, मेरा बच्चे अभी 13 साल का है। लेकिन नहीं, इन हराम गोरों ने लानिंग के साथ हमारी नसलों के अंदर नशा गोल दी है। मैं कोई सियासी तक्रीब नहीं कर रहा हूं। मैं यहां से यह पैगाम देना चाता हूं कि सारे तलाफात भूल्टा उड़ों, न तक्नी, न मोमी, न अंसारी, न शीया, न सुन्दी, न तेवंदी, हमें इस मिल्दत के लिए लवना है। कोई लड़े या न लड़े, हमें हार हाल में लड़ाई दरूंगा। पहले के लड़े, अपने पत्यों पर धान दे। यह पहले उन्हें फुकड में बेका रादर भड़ा रहे हैं। फिर वही बच्चे घर में चूरी कर रहे हैं। फिर वही बच्चे सैट्ल चुआ रहे हैं। फिर वही बच्चे मोटर सैटल चुआ रहे हैं। इन लोगों ने एक श्लानी के तहट पक्के अलाकों को छोड़ों कच्छे अलाकों में भी टार्गेट की है। और हमारे डिपार्मेंट तो इसनी भारी है कि फान की धुगान के देख भीमल की पोड़ी धर इतने वाज़े को पगड़े और शहर में ना एंटी निल्रा इंटो ना दांजा निल्रा वारे कोड़ी जोरा रूख बहुत अच्छे नदी के उस पार्म उड़ी बताओ जहां एंटी भीक रही है यही डिपार्मेंट है ना यहीं एटिस्णलस्पी है यहीं निपोर्टी है यहीं पियाय है जो बाहर के है नदी के उस पार एक जगा नहीं है जहां एंटी भीक रही है आगे को लो और मैं देशने वादों को भी यह बात कहूंगा कि यह धंदा बंबाइक दोगरी से शुरू बदा पठान वाड़ी से लेकिन यह धंदा उन लोगों ने क्यूब अंकर दिये पता है कि देशने वाले सुनो खांग से कि आखिर में उनकी पच्चे नशाटर्जे लगे थे और इस शहर कंदर जब दरदा दिखता था तो यह धिपार्मेंट के लोग से पैसा लेते देना तो ऐसे कुछ अधिकारी देख जिनों ने छूप देके रखे ऐसे कुछ पुलिस वाले ते में उनकु भी यह नस्यत करना चाहता हूं कि तुम यह इस घंदे से पचो नहीं तो किसी का अफिसर का बच्चा एकसीड़न में मर गया जवान बच्चा एकसीड़न में मर गया आपी ले लिया जो गोईञे ना वही काकेंगे कि दिपार्मेट वालों को भी मेरी नसियत है कि पाइसा ले रहे ना तो सोच समझ के लो यह चीछ तुमारी मसलों में भी आने वाली है तो यह मत समझो क्या जाँ पैसा लेकर निकल जाएंगे दो चार सान नौपरी तरके निकल जाएंगे यह मत सूचना कि और और कि बोलना था पर शहर से यही मेरी गुदारिश है कि मैं पहले इतना निकत्ता था इंश्यांग गजीन उससे तस्त पर ज्यादा वाल निकीन हुआ